अच्छे दिन आने का नाम नहीं ले रहे हैं तभी तो एक के बाद एक जटके पाकिस्तान की मुश्किलें और बड़ा रहे हैं अभी तक भारत के पलटवार से परेशान पाकिस्तान को अब अमेरिका ने भी कमर तोड़ने वाला जटका दिया है अमेरिका ने पाकिस्तान को दी जाने वाली मिलिटरी एकोनोमिक मदद में भारी कटोती की है इसे भारत यूएस के मजबूत रिष्टों का असर भी कहा जा रहा है आपको बता दें कि अमेरिका ने 2011 में पाकिस्तान को 3.500 करोड डॉलर की मदद की थी 2016 में ये 100 करोड डॉलर से भी कम रहेगी 5 साल में ये मदद 70% तक घट गई है वहीं 2007 के बाद 100 करोड से कम मदद देने का ये पहला मौका होगा अमेरिका का कहना है कि पाक तालिबान को सपोर्ट कर रहा है इसी वज़ा से मदद में कटवती की गई है 2007 के बाद ये पहला मौका है जब यूएस ने पाकिस्तान की 100 करोड डॉलर से कम की मदद की हो अमेरिकी सरकार के डेटा के मुदाबिक 2011 में अमेरिका ने सबसे ज़्यादा 350 करोड डॉलर यानी करीब 2346 करोड रुपे की मदद की थी 2016 में इसके 100 करोड डॉलर यानी करीब 670 करोड रुपे से भी कम रहने का अनुमान जताया गया है 2007 के बाद अमेरिका ने पाकिस्तान को हर साल 100 करोड डोलर कम की मदद नहीं की थी अमेरिका के पाकिस्तान पर लगाए गए आर्थिक दंड से पाकिस्तान के अफसरों में खलबली मच गई है वहीं मदद में कमी की वजह अफगानिस्तान में तालिबान को लगातार सपोर्ट करना बताया जा रहा है इसी के चलते वहां अमेरिकी और नाटो फोजों को परिशानी का सामना करना पड़ता है वहीं अमेरिकी थिंग टैंक्स के मुताबिक अमेरिका ने साउथ एशिया को लेकर बनाई अपनी पॉलिसी में बदलाव किया है अब अमेरिका ने अफगानिस्तान पाकिस्तान से दूरी बनाई है लेकिन भारत से रिलेशन और मजबूत हुए है वहीं एक्सपर्स का ये भी मानना है कि पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ अपने रिलेशन मर्जी से चलाए और भरोसा खोते रहे और पाकिस्तान का लगातार तालिबान को सपोर्ट किया जाना अमेरिकी मिलिटरी और इंटेलिजेंस में फ्रस्ट्रेशन का कारण बना है ओबामा एड्मिनिस्ट्रेशन ने अफगानिस्तान ने और मिलिटरी बढ़ाय जाने को लेकर कोई खास रूची नहीं दिखाई है एक अमेरिकी अफसर ने कहा टेररिज्म के खिलाफ वार में हम करोडों डोलर बरबाद कर चुके हैं हमने पाकिस्तान को जितना दिया वो काफी ज़्यादा था उसे अब कई अन्यसोर्स जैसे की चीन से मदद मिल रही है आपको बता दें कि पिछले साल चीन पाकिस्तान ने 460 करोड का एनरजी और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट लॉंच किया था बहराल अमेरिकी रुख से साफ है कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान दुनिया की जमात से अलग थलग पड़ सकता है और उसकी विश्वास घात करने की निती उसके अस्तित्त को दुनिया के नक्षे से मिटा सकती है एनमेफ न्यूस की रिपोर्ट